हेलो स्टूडेंट्स, मैं harsh barasiya और मेरे चैनल में यहाँ पे आपका स्वागत है। और class 9 social science chapter 15 जिसका नाम है drainage system, उसका पार्ट 1 हमने पढ़ लिया था। पार्ट 2 में यहाँ पे चैप्टर खत्म हो जाना है।
सो लेट्स गो। यहाँ पे पहले पार्ट में शायद हमने ये पढ़ा था, हिमालयन रिवर्स के बारे में पढ़ा था और आ, उसके बारे में जो भी डिटेल थी वो हमने डिस्कस यहाँ पे करी थी। यहाँ पे पार्ट टू में हम जाएंगे पेनिनसुलर रिवर्स के पास, लेक का इम्पोर्टेंस समझेंगे, लेक क्या है, हिमालयन लेक, साउथ इंडियन के लेक्स और रिवर पॉल्यूशन के बारे में पढ़ेंगे और रिवर रिवर्स जो है उसकी इंडियन इकोनॉमी में क्या उसकी खासियत है, इंपॉर्टेंस क्या है, वो सारी चीज़ें यहाँ पे थोड़ी थोड़ी इतू से इतू से डिस्कस करते रहेंगे। ठीक है, so let's go in it.
मैं harsh barasiya, मेरे चैनल यहाँ पे सब्सक्राइब कर देना, कमेंट कर देना, दोस्तों से शेयर कर देना। सो दूसरा
सो दूसरा पार्ट यहाँ पे drainage system पढ़ने जा रहे हैं। <clears throat> Drainage system ठीक है, लेट्स गो। यहाँ पे पहले ही रिवर आएगी, पेनिनसुलर रिवर्स के बारे में हमें जानना है। पेनिनसुलर मतलब हम मैंने बता दिया है आपको पेनिनसुलर, अब आपको पता ही होगा कि पेनिनसुलर क्या होता है। पेनिनसुलर मतलब साउथ इंडिया के रिवर्स। पेनिनसुलर वर्ड का ही मतलब ये होता है कि जिसकी तीन साइड पानी है। देखो यहाँ पे मैं पेंटिंग करके बता देता हूँ, ये शायद इंडिया का साउथ का शेप है। यहाँ भी पानी है, यहाँ भी पानी है और यहाँ पे नीचे भी पानी है। तीन साइड पानी का होना मतलब दैट इज कॉल्ड पेनिनसुलर। तो साउथ इंडिया की रिवर्स के बारे में यहाँ पे हम पढ़ेंगे, जानेंगे कि क्या है उसमें। पेनिनसुलर रिवर्स यहाँ पे है। तो सबसे पहला बात यहाँ पे डिस्कस करेंगे, Western Ghats is considered to be the main water divide for peninsular rivers. Western Ghats जो है, ठीक है, मतलब गुजरात साइड के जो घाट्स हैं उसे वेस्टर्न घाट्स कहा जाता है। वो मेन वाटर डिवाइड है। वाटर डिवाइड के बारे में हमने लास्ट एपिसोड में पढ़ लिया था। वो मेन वाटर डिवाइड है किस, कौन से रिवर्स के लिए? पेनिनसुलर रिवर्स के लिए। Major rivers the peninsula are, peninsula मतलब साउथ इंडिया की मेजर रिवर्स कौन कौन सी है? सबसे पहले महानदी है, फिर गोदावरी, फिर कृष्णा और कावेरी। चार मेन रिवर याद रखना, Mahanadi, Godavari, Krishna and Kaveri. All these rivers flow, ये सारे के सारे चारों की चार रिवर्स किस ओर बहती है? ईस्ट की बाजू बह जाती है। और किसे मिलती है वो? बे ऑफ बंगाल से मिलती है। हाँ, आ जाओ मिल लो। मेनी रिवर्स फ्लो, कई सारी रिवर्स तो वेस्ट में मतलब गुजरात की ओर बहती है, वेस्टर्न घाट्स की ओर भी बहती है। लार्ज रिवर्स लाइक ये बड़ी बड़ी नदियां दो, Narmada and Tapi flow from east, east की ओर से वेस्ट की ओर बहती है।
एंड किसे मिलती है? अरेबियन सी। कहाँ पे? वेस्ट में, अरेबियन सी में मिल जाती है। ये नदियाँ जो है महानदी, गोदावरी, कृष्णा एंड कावेरी, वो ईस्ट की ओर बह के बे ऑफ बंगाल को मिल जाती है, जबकि नर्मदा तापी जैसी बड़ी बड़ी नदियाँ वेस्ट की ओर बह के अरेबियन सी को मिल जाती है। उसमें से सबसे पहले जानेंगे नर्मदा बेसिन, क्योंकि वो गुजरात में आती है, तो सबसे पहले उसका बेसिन के बारे में हम यहाँ पे डिटेल मंगवाएंगे और जानने की शुरुआत करेंगे कि नर्मदा ओरिजिनेट्स कहाँ से शुरू होती है नर्मदा बहन। तो अमरकंटक प्लेटो जो है, माउंटेन रेंजेस जो है, जो मध्य प्रदेश में सिचुएटेड है, वहाँ से ये नर्मदा शुरू होती है और फ्लो होती है किस ओर? वेस्टवर्ड, मतलब गुजरात की ओर, रिफ्ट वैली में। मतलब रिफ्ट वैली कैसी होती है? तो दो और बहुत ही बड़ी-बड़ी पहाड़ियाँ होती है टेक्टोनिक प्लेट की खिसकने से वहाँ पे बड़ा ही एक, अ, गड्ढा सा वैली बन जाती है, उस वैली को रिफ्ट वैली कहते हैं, उसमें ये बहती है। कौन? Narmada. It flows through a rocky terrain of marbles. Jabalpur के आसपास देखो तो वहाँ की पहाड़ियों से मार्बल्स बहुत मिलते हैं, रॉकी पूरा प्लेन है, वहाँ से बहते हुए and flows faster due to slopes. ये नर्मदा रिवर फास्ट क्यों बहती है? क्योंकि स्लोप ऊपर से नीचे ऐसे बहना शुरू करती है, इसलिए फास्ट बहती है। आगे देखिए फोर्थ पॉइंट में यहाँ पे लिखा है the Dhuandhar fall. Falls are located here, Dhuandhar falls. आपको यह पूछा जाए कि एक ऐसी रिवर के बारे में शॉर्ट नोट लिखो ज-, जिस रिवर में धुआंधार फॉल्स, अ, बनता है, गिरता है जिस रिवर से, तो वो है नर्मदा। नर्मदा के बारे में आपको पूछ रहे हैं। धुआंधार फॉल्स मध्य प्रदेश में शायद आपने देखा भी होगा, आप गए भी होंगे। ट्रिब्यूटरीज मतलब छोटी-छोटी कई सारी रिवर्स है जो इस रिवर को मिलती है, do not have longer flow. छोटी-छोटी रिवर्स जो है इस नदी की जो नर्मदा को मिलती है उसका फ्लो लंबा नहीं है, आके नर्मदा में मिल जाती है। Most of the rivers meet at the right angles. हर एक नदी एक राइट एंगल पे उसे मिलती है, जैसे गांधीनगर में रोड एक राइट एंगल पे मिलते हैं ना, वैसे राइट एंगल पे ये नदियाँ उसे मिलती हैं। फिर its basin area is spread. Narmada नदी सबसे ज़्यादा कौन से स्टेट में फैली हुई है? तो मध्य प्रदेश में और गुजरात में फैली हुई है। कितनी लंबी है ये? 1312 किलोमीटर, तेरह बारह, तेरह बारह, हाँ नर्मदा तेरह बारह, तेरह बारह किलोमीटर लंबी है। नर्मदा जैसे खत्म होती है उसके बाद यहाँ पे शुरू हो जाती है तापी रिवर। तापी रिवर आप सूरत गए होंगे तो आपने देखा होगा तापी रिवर वहाँ पे बहती है, बहती है, बहती है।
सातपुड़ा रेंजेस, माउंटेन रेंजेस जिसका नाम है सातपुड़ा, वो मध्य प्रदेश में लोकेटेड है, वहाँ से ये तापी बहती है। अमरकंटक से नर्मदा बहती है, यहाँ से तापी बहती है। तापी रिवर है वो बैतूल डिस्ट्रिक्ट से ओरिजिनेट होती है, बैतूल डिस्ट्रिक्ट, बैतूल डिस्ट्रिक्ट से पता चल गया ना आप तो, कहाँ पे बेल्टी है ये, बैतूल डिस्ट्रिक्ट लिखा है, बेल्टी है ये। हाँ, it flows in rift valley, ये भी रिफ्ट वैली में ही बहती है, जस्ट पैरेलल टू नर्मदा के साथ साथ बहती है। जैसे गंगा यमुना नॉर्थन रिवर जो है वो साथ साथ जैसे बहती है, यहाँ पे नर्मदा और तापी साथ साथ बहती है और आखिरकार मिल जाती है अरबियन के समंदर में। कौन? Tapi. It has an extensive basin in Madhya Pradesh में सबसे ज़्यादा ये फैली हुई है, महाराष्ट्र में भी उतनी ही फैली हुई है। ये कितनी लंबी है? 724 इतनी लंबी है। अब यहाँ पे देखो आप, <clears throat> coastal plain between Arabian Sea and Western Ghats is very narrow. Coastal plains, एक और अरबियन समंदर फैला हुआ है और दूसरी ओर यहाँ पे वेस्टर्न घाट्स फैले हुए हैं। ये बीच का जो <clears throat> प्लेस है, जगह है, वो बहुत ही नैरो है, बहुत ही नैरो, ज़्यादा जगह है नहीं। So the rivers have a shorter flow, इसीलिए रिवर का फ्लो कैसा हो जाता है? शॉर्ट हो जाता है, लंबा नहीं हो पाता है। मेजर रिवर्स वेस्ट की ओर बहने वाली जितनी भी रिवर्स है उसमें से मेन मेन रिवर्स जो है, ज़्यादातर रिवर, मेन मेन नहीं पर ज़्यादातर रिवर्स शॉर्ट कोर्स की है, लंबी बहुत है नहीं। मेजर रिवर्स फ्लोइंग वेस्टवर्ड बहने वाली मेजर रिवर्स कौन कौन सी है? साबरमती जो अहमदाबाद में आती है, मही, मही सागर जिसे कहते हैं, यह वेस्ट की ओर बह-, बहने वाली रिवर्स है जिसका कोर्स ज़्यादा है नहीं, शॉर्ट कोर्स है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे गोदावरी बेसिन है, वो भी साउथ इंडिया की बड़ी रिवर है जो गुजरात में नहीं आती है, इसीलिए उसके बारे में हम जानते हैं। तो क्या मिलता है हमें? This is the largest of the peninsular rivers. Peninsular में मतलब साउथ इंडिया में जितने भी रिवर्स है उसमें सबसे लंबी नदी कौन सी है? गोदावरी। हम्म, इट स्टार्ट्स कहाँ से शुरू होती है? वेस्टर्न घाट्स के स्लोप से शुरू होती है, नासिक के पास से, नासिक के पास से महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र में नासिक डिस्ट्रिक्ट आता है, उसके पास के जो वेस्टर्न घाट्स है वहाँ के स्लोप से ये रिवर बहना शुरू कर देती है। और सबसे बड़ी रिवर है पेनिनसुलर रिवर में। कितनी लंबी है? 1465 किलोमीटर लंबी नदी है ये। It flows to the east, east की ओर बहती है, मतलब वेस्ट बंगाल की ओर बहती है और बे ऑफ बंगाल को मिल जाती है, ठीक है, चेन्नई की ओर, मतलब ईस्ट की ओर। हाँ, it is the largest basin among the peninsular rivers, वो तो हमने ऊपर ही देख लिया, सबसे बड़ी नदी है तो सबसे बड़ा बेसिन भी होगा। हम्म, पर सबसे बड़ा बेसिन है उसमें से 50 परसेंटेज उसका जो बेसिन है वो महाराष्ट्र में पड़ता है, और बाकी का जो है तो रेस्ट, मतलब आराम करने की बात नहीं है, बाकी का जो उसका बेसिन है वो मध्य प्रदेश एंड आंध्र प्रदेश में पड़ता है। ठीक है, ठीक है। अब यहाँ पे सातवां पॉइंट, सातवें पॉइंट में आप देखो मेनी ट्रिब्यूटरीज, कई सारी छोटी छोटी रिवर्स गोदावरी को भी मिलती है, जैसे नर्मदा को मिलती थी ना वैसे। हाँ, अब हम देम उसमें कौन से कौन से रिवर है जो गोदावरी को मिलती है, बताना मत किसी को। हाँ, उसमें से पूमा, वर्धा, प्रणहिता, मांजरा, वेन गंगा, पेन गंगा, ये सारी मेन मेन रिवर्स है जो गोदावरी को एज ए ट्रिब्यूटरी रिवर बनकर मिलती है। कौन सी? पुमा, वर्धा, प्रणहिता, मंजरा, वेन गंगा एंड पेन गंगा, इतनी रिवर्स गोदावरी को मिलती है। Godavari has a long flow, लंबा फ्लो है, कहाँ से निकलकर कहाँ तक जाती है, और सबसे बड़ा बेसिन भी है। इसीलिए साउथ इंडिया की ये सबसे बड़ी ऐसी रिवर है जिसका फ्लो लंबा है, जिसका बेसिन लंबा है, इसीलिए इसको और एक नाम से जाना जाता है, और वो नाम यहाँ पे है गंगा ऑफ साउथ। साउथ की गंगा है ये। आपको पूछा जाए write a short note on the river which is called as Ganga of south, तो आपको गोदावरी के बारे में लिखना है। किसके बारे में? गोदावरी के बारे में लिखना है। हाँ, बता दिया हूँ मैं, हाँ सही बात है। अब उसके बाद यहाँ पे है महानदी। हमने गोदावरी के बारे में पढ़ लिया, अब महानदी के बारे में जाते हैं। महानदी क्या है, महानदी कहाँ से शुरू होती है? माउंटेनियस एरिया, छत्तीसगढ़ के माउंटेनियस एरिया से ये शुरू होती है और उड़ीसा की ओर ये फ्लो होती है और लास्ट में किसे मिल जाती है? बे ऑफ बंगाल को मिल जाती है। बाय बाय। ये कितनी लंबी है? 860 किलोमीटर लंबी है। हम्म और मेनली ये नदी कहाँ पे फैली हुई है, उसका बेसिन कहाँ पे फैला हुआ है? छत्तीसगढ़ में, झारखंड एंड उड़ीसा में फैला हुआ है। हम्म यहाँ पे खत्म, ये महानदी खत्म। यहाँ पे कृष्णा शुरू होती है। कृष्णा रिवर साउथ इंडिया की एक बड़ी रिवर में इसका भी नाम है कृष्णा जी। चलो हम पढ़ते हैं। ये होती है शुरू महाबलेश्वर, एक बड़ा ही पिकनिक स्पॉट है, आप महाबलेश्वर गए होंगे। महाबलेश्वर से, महाराष्ट्र से ये बहना शुरू करती है। ये देखो कितनी लंबी है, 1400 किलोमीटर लंबी है ये। हाँ, तुंगभद्रा, कोयना, घाटप्रभा, मुसी, भीमा, ये उसकी ट्रिब्यूटरीज रिवर है जो इस रिवर को मिलने आती है। कौन कौन सी? तुंगभद्रा, कोयना, घटप्रभा, मुसी, न भीमा, न नाका, मा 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 ला ला। Its basin extends in Maharashtra. कहाँ कहाँ फैली हुई है देखो ये रिवर। हाँ, पहले महाराष्ट्र, कर्नाटका एंड आंध्र प्रदेश में फैली हुई है। महाबलेश्वर होती है, 1400 किलोमीटर लंबी है, ये सारी ट्रिब्यूटरीज है, इतने स्टेट्स में ये फैली हुई है। उसके बाद हम कावेरी में जाते हैं। कावेरी भी लंबी रिवर है, तापी जितनी तो होंगी।
तो ये रिवर कहाँ से ओरिजिनेट होती है? ब्रह्मगिरी माउंटेन रेंजेस है कहाँ पे? वेस्टर्न घाट्स में, वहाँ से ये शुरू होती है और seven thousand sorry seven hundred sixty kilometre लंबी है। सेवन थाउजेंड तो यार <laughs> बहुत हो गया, सेवन हंड्रेड एंड सिक्सटी किलोमीटर लंबी है। कौन सी? कावेरी। कहाँ से शुरू होती है? ब्रह्मगिरी रेंजेस से, वेस्टर्न घाट से। कौन कौन सी ट्रिब्यूटरी रिवर है? देखो यहाँ अमरावती, भवानी, हेमवती, कालिनी, ये मेजर ट्रिब्यूटरीज रिवर है। इसका बेसिन कहाँ कहाँ, मतलब ये रिवर कहाँ कहाँ पे फैली हुई है? केरला, कर्नाटका, तमिलनाडु, केरला, कर्नाटका, तमिलनाडु, वहाँ पे फैली हुई है। फिर यहाँ पे फोर्थ पॉइंट में लिखा है कि ये मिलती किसको है? It meets the Bay of Bengal को मिलती है, पर कौन सी जगह से बे ऑफ बंगाल को मिलती है वो तो बता दो। तो यहाँ पे लिखा कुडलूर, तमिलनाडु में कुडलूर जो जगह है साउथ में, वहाँ से ये बे ऑफ बंगाल में बह के चली जाती है, फिर वापस कभी नहीं आती। बहुत लोगों ने राह देखी पर कभी नहीं आई। फिर यहाँ पे छोटा सा इतू सा नन्ना सा मुन्ना सा पैराग्राफ है जिसका नाम है अदर रिवर्स। अदर रिवर्स भी है, छोटी छोटी कई सारी ऐसी रिवर्स है जो ईस्ट की ओर बहती है और बे ऑफ बंगाल को मिलती है। उसमें दामोदर है, ब्रह्मणी रिवर है, वैतरणी रिवर है एंड सुवर्ण रेखा, ये रिवर्स भी है। इसके बारे में खास इंफॉर्मेशन की ज़रूरत नहीं है ना। यहाँ से शुरू होता है लेक्स। लेक्स के बारे में आप जानते हो, कांकरिया लेक है जैसे अहमदाबाद में, वैसे कई सारे लेक्स के बारे में इंफॉर्मेशन यहाँ पे मिलनी है। There are many lakes in India. India में कई सारे लेक्स हैं। Fresh water lakes are found more in Himalaya region में, मतलब हिमालय में, हिमालय के आसपास जो हमारा बहुत ही बड़ा माउंटेन है उसके आसपास जो भी लेक्स है वो मोस्टली फ्रेश वाटर के लेक्स है, वहाँ पे फ्रेश वाटर है। Most of the lakes contain water during rainy season. ये लेक्स ऐसे हैं, उसमें से मोस्टली लेक्स ऐसे हैं जिसमें रेनी सीजन में पानी रहता है, बाकी पानी फिर सूख जाता है। Himalayan regions lakes are formed from glaciers. Himalaya के जो लेक्स है ना वो ग्लेशियर पिघलने की वजह से, वो ग्लेशियर मतलब आप जानते हो बर्फ पिघलने की वजह से ये बनते हैं। फिर फिफ्थ पॉइंट में लिखा है a few lakes are formed due to the wind. कई सारे wind, rivers and human actions की वजह से भी लेक्स बनते रहते हैं, ये भी याद रखना है आपको। In rivers having many meanders, meanders के बारे में मैंने बताया था कि ये मिंडर्स कई सारे बन जाते हैं, जहाँ पे ऐसे रिवर्स टर्न लेती है वहाँ पे ऑक्सबो लेक्स भी कई सारे बन जाते हैं जो इस तरह से कुछ होते हैं, हाँ वो भी फॉर्म होते रहते हैं। Sea tides have created lagoon lakes. अभी लगून लेक्स मैं आपको बताता हूँ कि लगून लेक्स कैसे होते हैं, वो कोस्टल एरिया पे ज़्यादा होते हैं लगून लेक्स, वो भी फॉर्म हो जाते हैं।
लगून लेक्स के एग्जाम्पल यदि आपको पूछा जाए कि which are the lagoon lakes, आपको याद रखना है यहाँ पे चिल्का लिखा, पर एक्चुअल नेम है चिलिका। फिर कोलेरू एंड पुलिकट, ये एग्जाम्पल है इस टाइप के लेक्स। किस तरह के लेक्स के एग्जाम्पल है? लगून लेक्स। फिर है सांभार लेक्स। सांभार मतलब आपको इडली डोसा लेके वहाँ पे जाना है, सांभार तो वहाँ से मिल ही जाएगा। <laughs> सांभार लेक कहाँ पे है? राजस्थान में है। वो सेलाइन लेक है। सेलाइन लेक का मतलब क्या होता है? वो सोल्टी लेक है। ओशन में जिस तरह का पानी होता है सेलाइन पानी, वैसा पानी यहाँ पे है सांभार लेक में, वो राजस्थान में है। और उस लेक से सोल्ट प्रोड्यूस करा जाता है, पकाया जाता है और फिर पॉलीथीन में पैक करके हमारे घर भिजवाया जाता है। तो मैं एग्जांपल आपको देने वाला था लगून लेक्स क्या है। देखो यहाँ पे ये जो है वो लगून लेक्स है, मैं आपको पॉइंट करके बताता हूँ। ये पूरा बे ऑफ बंगाल है यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे अलग अलग एरिया आ गए। फिर यहाँ पे ये देखो, ये पूरा का पूरा जो लेक है, जो कोस्टल किनारे है, ये है लगून लेक। हम्म, आगे समझ बात। यहाँ पे देखो उड़ीसा है, पूरी डिस्ट्रिक्ट है, यहाँ पे खुर्दा डिस्ट्रिक्ट है, अलग अलग एरिया से। ओशन के किनारे पे जो लेक्स बन जाता है उसके बीच आइलैंड भी होता है। देखो यहाँ पे <laughs> नालवाना आइलैंड है ये, ये है Chilika lagoon lake. Total evicted area ग्यारह हज़ार सात सौ फिफ्टी फोर, हाँ वही <laughs> हेक्टेयर में ये फैला हुआ है, ठीक है। ये है लेक जिसके बारे में मैंने आपको इन्फॉर्मेशन दे दी और आपने ले ली भी इन्फॉर्मेशन। अब चलते हैं आगे। अब हिमालयन लेक्स के बारे में कुछ पढ़ते हैं। थोड़े बहुत इन्फॉर्मेशन तो ऊपर देख ही ली थी, पर यहाँ पे थोड़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन लेते हैं। Himalayan lakes, Himalaya has many fresh water lakes, वो भी हमने देख लिया था। क्यों? ग्लेशियल एक्शंस के, मतलब ग्लेशियर जो है वो पिघलते हैं और उससे पानी बहता है और लेक्स बन जाते हैं। वाटर वाज फिल्ड, पानी उससे कैसे भर जाता है? Depressions which led to the formation of lakes. पानी जो बर्फ के ऊपर होता है, नीचे जो पानी होता है ग्लेशियर के नीचे, उसके ऊपर जब दबाव आता है तब ये फॉर्मेशन हो जाते हैं लेक्स। बहुत ही ज़्यादा तादाद में पानी बहता रहता है। ब्यूटीफुल लेक्स है वहाँ पे। जब स्नो मेल्ट होते हैं और जो लेक्स फॉर्म होते हैं बहुत ब्यूटीफुल लेक बन जाते हैं। क्योंकि ब्यूटीफुल होने की वजह दूसरी भी है कि वहाँ पे लोग ज़्यादा चाहते नहीं है, आवन जावन है नहीं लोगों की, सो अभी पॉल्यूट नहीं हुआ इसलिए। वहाँ पे एक लेक है जिसका नाम है वुलर लेक, जो कश्मीर में है। ऐसे टेक्टोनिक रीजन, वहाँ पे टेक्टोनिक रीजन है। टेक्टोनिक के बारे में हमने पढ़ लिया था आगे के चैप्टर में। अदर फ्रेश वाटर लेक्स भी है जिसका नाम है दाई, फिर नाम है भीमतल, फिर है लोकतल एंड बाड़ापुरी। ये लेक है। उस दूसरे भी फ्रेश वाटर के कौन? दाई, भीमतल, लोकतल एंड बड़ापाई। अब ये लेक्स के बारे में हमने जान लिया तो उसका इंपॉर्टेंस क्या है वो भी तो देखना पड़ेगा ना, पढ़ेगा तो चलो उसका इंपॉर्टेंस देखते हैं। यहाँ पे लेक्स का इंपॉर्टेंस के बारे में यदि आपको सवाल पूछ ले कि what are the, what is the importance of lakes, So lakes are useful to man in many ways. इंसानों को लेक्स अलग-अलग कई तरह से काम में आते हैं। कुछ रिवर्स है जो लेक्स से ओरिजिनेट होती है, लेक्स के पानी से रिवर बहना शुरू हो जाती है। That's a big importance of it. फिर तीसरे पॉइंट में यहाँ पे लिखा है in the regions which have more rain, जहाँ पे ज़्यादा बारिश होती है more water can be accumulated. Lake में ज़्यादा से ज़्यादा पानी भर जाता है और पानी लेक से लिया भी जाता है। बारिश होती है तो लेक भरा भरा रहता है। The accumulated water can be utilise, और वो पानी जो भर जाता है लेक के अंदर उससे इरिगेशन फैसिलिटी मिल जाती है आसपास के खेतों को, ज़मीनों को। द स्टोर्ड वाटर, पानी उसमें भरा रहता है तो उससे फायदा कब होता है? ड्यूरिंग ड्रॉट, मतलब जब सूखा पड़ जाता है तो इस लेक में पानी भर जाता है, पानी भरा गया है ऑलरेडी पहले से बारिश, तो वो काम में आता है। फिर सिक्स पॉइंट में यहाँ पे reservoirs and lakes form due to dam. Dam बनता है, जैसे सरदार सरोवर डैम है गुजरात में, वैसे डैम्स की कई सारे ऐसे डैम है, उसकी वजह से जहाँ पे लेक बन जाता है और पानी भरा रहता है वैसा रिजर्वर्स बन जाता है, तो वो किस काम में आता है? तो it is useful for generating hydel power, क्योंकि पानी ऊपर से गिरता है तो हाइडल पावर इलेक्ट्रिसिटी वहाँ से पैदा करी जा सकती है। आपने बड़े बड़े टरबाइन सरदार सरोवर में देखे होंगे, नर्मदा गए होंगे तो देखे ना, हाँ सही बोले। फिर यहाँ पे लिखा है फ्यू लेक्स एंड हार्स, कुछ लेक्स ऐसे भी है जहाँ पे नेचुरल ब्यूटी बहुत ही होती है, इसीलिए वहाँ पे such lakes have been developed ऐसे टूरिस्ट स्पॉट बन जाते हैं, वहाँ पे लोग घूमने के लिए आते हैं, फोटोग्राफी करने आते हैं, फिल्म की शूटिंग के लिए आते हैं, हाँ मैरिज के शूटिंग के लिए भी आते हैं। Lakes are also important for fishery, मछली भी पकड़ी जाती है, बेची जाती है। टूरिस्ट रिसोर्ट भी आसपास बनाए जाते हैं, लोग घूमते हैं, मजे करते हैं, जलसा करते हैं। फिर यहाँ पे लेक की बात खत्म हो गई, जो रिवर्स की बात हमने करी थी उसका इंपॉर्टेंस हमें जानना है इकोनॉमिक अकॉर्डिंग से। What is the economic importance of rivers, ये सवाल आपको पूछा जाए तो यहाँ पे है पॉइंट्स। देखो, rivers have remain most important during human history. पूरी ह्यूमन हिस्ट्री की बात कर लो आप, रिवर सबसे इंपॉर्टेंट रही है। जहाँ पे रिवर थी वहाँ पे लोग ने बसना शुरू किया, घर बनाए, ये बनाया, फैक्ट्री बनाई, सब कुछ बनाया। रिवर्स को बिगाड़ दिया, रिवर्स ने सब कुछ दिया, इसने रिवर को ही धोखा दिया, धोखेबाज इंसान। यहाँ पे वो पॉइंट नहीं है। Rivers are the natural resources of water, natural resource, बारिश से पानी आता है और सीधा रिवर में बह के चला जाता है। There are very much importance for many human activities, कई सारी ह्यूमन एक्टिविटीज़ पानी की वजह से ही फैली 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 डेवलप हुई है, बाकी नहीं हो सकता।
It has satisfied basic need of man. हमारी जो बेसिक नीड है, सबसे पहले तो पीने के लिए पानी चाहिए, खेत में कुछ उगाना है तो पानी चाहिए, नहाना है तो पानी चाहिए, कुछ खाना वगैरह बनाना है तो पानी चाहिए। सारी बेसिक नीड्स तभी ख़त्म होती है जब हमारे पास पानी है, रिवर्स है तो, बाकी नहीं। एग्रीकल्चर एंड इंडस्ट्रीज वो रिवर की वजह से ही डेवलप होती है, बाकी नहीं डेवलप होती। मोस्टली कोई भी इंडस्ट्री ले लो उसमें पानी की ज़रूरत पड़ती है, और एग्रीकल्चर तो पानी से भरा पड़ा है। हाँ, सो एंशिएंट सिविलाइजेशन भी कहाँ पे फ्लोरिश हुआ? आप आर्यन की बात करो, आप द्रविडियन की बात करो, उससे पहले की भी बात करो, सिंधु वैली सिविलाइजेशन की बात करो, सब रिवर के किनारे ही आके बसे थे पहले। मेजर सिटीज़, बड़े बड़े सिटीज़ जो थे पहले के आज के, वो भी रिवर के किनारे ही बसे हुए हैं। जैसे आप बात कर लो दिल्ली की बात कर लो, कलकत्ता, अहमदाबाद, भरूच, सूरत, सब पास में है रिवर। <clears throat> फिर यहाँ पे लिखा है river is considered to be the base of agrarian country like India. India जैसे एग्रेरियन कंट्री मतलब एग्रीकल्चर के ऊपर जिसका बेस है, डिपेंडेंस है, वैसे कंट्री के लिए तो रिवर बहुत ही इंपॉर्टेंट है भैया। Agrarian country of India. Recent time की बात करो तो वाटर, पानी पीने के लिए, इरिगेशन खेती के लिए, हाइड्रल पावर बनाने के लिए और नेविगेशन मतलब अलग अलग जगह पे जाने के लिए रिवर सब काम में आती है। ये इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस ऑफ रिवर का था जो मैंने बता दिया, आपने ले लिया। अब यहाँ पे लास्ट पॉइंट है रिवर पॉल्यूशन। पॉल्यूशन होता है यार, river water is use more in domestic activity के लिए, घर के या हमारे आसपास के काम के लिए ज़्यादा यूज़ होता है, एग्रीकल्चर में यूज़ होता है, इंडस्ट्री में यूज़ होता है। तो होता क्या है, हम एक तरह से नदी को मानते हैं, लोक मानता है हमारे, ठीक है। सो इसे हम होली भी मानते हैं, मतलब बहुत ही पवित्र मानते हैं हम इसे। फिर भी ये मतलब फिर भी we release industrial influence in the river में हम इंडस्ट्री से निकला केमिकल का या जो भी है वो गंदा कचरा रिवर में ही छोड़ते हैं। धो हम उसे पवित्र मानते हैं, धो हम उसे लोक माता मानते हैं, फिर भी उसी में ही सारा कचरा, केमिकल वेस्ट वगैरह सब कुछ छोड़ देते हैं। द सेवेज वाटर, गंदा पानी गटर से निकला हुआ, वो भी डंप करा जाता है कहाँ पे? रिवर में, सिटी के आसपास की रिवर में ये सारा सिटी का गंदा कचरा भरा जाता है। एक जगह पे तो मैंने ऐसे भी सुना था कि दिल्ली में जो यमुना रिवर बहती है उसमें दिल्ली का बाथरूम का पानी ही बहता है बस। कितना बिगाड़ दिया। जिस रिवर ने हमें बनाया, हमने उसे बनाया, पर क्या उल्लू मामू बकवास। Besides we also throw solid waste भी हम उसमें ही फेंकते हैं, प्लास्टिक या कुछ भी जो सॉलिड है।
एज ए रिजल्ट रिवर क्या हो जाती है, पॉल्यूटेड हो जाती है। वो बोलती नहीं है ना, बोलती है जब फ्लड आता है तब कईयों को बहा के लेके जाती है, पर ऐसा नहीं करना चाहिए। फिर यहाँ पे है सिक्स पॉइंट में लिखा है धस वाटर पॉल्यूशन जो है इंक्रीजेस बढ़ रहा है। क्यों? इंडस्ट्रियलाइजेशन, बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज बढ़ रही है, इंडस्ट्रीज बढ़ रही है, और दूसरा अर्बनाइजेशन, शहर बढ़ रहे हैं, शहर बढ़ रहे हैं, सिटीज़ बढ़ रहे हैं, दोनों की वजह से रिवर्स पॉल्यूट हो रही है। Pollution of river water has become a national problem बन चुका है। सब इसके ऊपर डिस्कस करते हैं कि यार रिवर को कैसे बचाया जा सके। ये कोरोना नाइन्टीन में जो लॉकडाउन हुआ उसमें ये बताया जा रहा था कि जब टोटली लॉकडाउन था तो कई सारे रिवर्स सेवेंटी एटी परसेंट तक शुद्ध हो गई थी, प्योर हो गई थी। अभी फिर से बिगड़ जाएगी। Government is putting is special efforts भी गवर्नमेंट इसके ऊपर लगा रही है कि रिवर का पॉल्यूशन जो है उसे प्रिवेंट करा जा सके, बचाया जा सके, रोका जा सके। At this stage public participation, लोगों को भी साथ में आना पड़ेगा, उसे भी अवेयर होना पड़ेगा। भाई सिर्फ गवर्नमेंट क्या करेगी, हम ही फेंकते रहेंगे, गवर्नमेंट वहाँ पे ध्यान रख के बैठेगी। Expected along with the government's efforts, government के एफर्ट तो है ही, उसके साथ साथ हमें भी एफर्ट करने पड़ेंगे। फिर यहाँ पे है measures to prevent water pollution. Water pollution जो हो रहा है उसे रोकने के लिए क्या क्या हमारे पास मेजरमेंट है। तो पहला, rules to prevent water pollution should be implemented. जो भी कायदे कानून रूल्स बनाए गए उसे सख्त तरीकों से इम्प्लीमेंट कराना चाहिए, सख्त। पहला स्ट्रिक्टली लिखा है ना, स्ट्रिक्ट सख्त। वाटर प्यूरिफिकेशन प्रोजेक्ट शुरू होने चाहिए कि जो गंदा वाटर है उसे कैसे प्यूरिफाई करा जा सके, वो भी इम्प्लीमेंट होना चाहिए through national river conservation project. ये सबसे बड़ा प्रोजेक्ट चल रहा है नेशनल रिवर, हमारी देश की पूरी जितनी भी रिवर्स है उसे कंजर्व मतलब उसे बचाना, उसे मेंटेन करने के लिए जो प्रोजेक्ट चला रहा है उसमें वाटर प्यूरिफिकेशन प्रोजेक्ट भी हमें इम्प्लीमेंट कराना चाहिए। फिर strict rule should be form to prevent industrial units. जो इंडस्ट्रियल यूनिट अभी हमने पढ़ा था ना वाटर पॉल्यूशन में, जो अपना कचरा फेंक रहे हैं, केमिकल इसमें रिवर्स में छोड़ रहे हैं, उसके ऊपर ऐसे रूल्स दबाने चाहिए कि वो दब जाए। इंडस्ट्रियल यूनिट जो अपना इंडस्ट्रियल इन्फ्लुएंस रिवर में छोड़ते हैं उसके ऊपर स्ट्रिक्ट रूल्स होने चाहिए। Industrial unit should filter harmful contents. उसे क्या करना चाहिए इंडस्ट्रियल यूनिट्स को, जो हार्मफुल कंटेंट है उसे पहले आ, कैसे भी करके एक्सट्रैक्ट करके या फिल्टर करके अलग कर देना चाहिए, और बाकी का जो आप किसी को नुकसान नहीं पहुंचाए वैसा पानी बच गया उसे फिर रिवर में छोड़ दे तो अच्छा है। From the chemical influence before releasing them to the river. फिर यहाँ पे फिफ्थ पॉइंट में लिखा है इन ऑर्डर टू कीप, यदि नदी का पानी हमें क्लीन रखना है तो एवरी सिटीजन, मैं, आप और एवरीवन क्या करना पड़ेगा? Should take care, यहाँ पे केयर लिखा है, टेक केयर। क्या टेक केयर हमें रखनी पड़ेगी, क्या सावधानी बरतनी पड़ेगी? Not to mix up the domestic waste into the river. हमारा जो डोमेस्टिक कचरा है वो नदी में हम फेंके ना, वो सबसे बड़ी बात है। सो, यहाँ पे हमने कई सारी बातें करके यहाँ पे हिमालयन रिवर्स, फिर वो तो लास्ट पार्ट में कर ली थी, यहाँ पे पेनिनसुलर रिवर्स, फिर लेक्स का इंपॉर्टेंस, लेक्स के बारे में, हिमालयन लेक्स के बारे में, रिवर्स के बारे में, पॉल्यूशन के बारे में और प्रिवेंशन के बारे में भी हमने पढ़ लिया। और इसके साथ यहाँ पे चैप्टर हमने ख़त्म कर दिया।
ठीक है, दूसरे वीडियो में दूसरे चैप्टर के साथ फिर मिलेंगे, ऐसे ही आराम से इजीली पढ़ते रहेंगे और एक दूसरे का साथ निभाते रहेंगे। So I am Harsh Barasiya, आपका अपना ट्यूटर, टीचर, पर्सनल कोच, जो भी आप समझते हो, फ्रेंड वगैरह वगैरह वगैरह। यहाँ से आपसे विदा लेता हूँ। जय हिंद, जय भारत, जय जय गुजरात। पर हाँ, यहाँ पे मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, कमेंट कर देना, अपने दोस्तों से शेयर कर देना।